हेलो फ्रेंड्स, मैसेल पाटिंजी निशानिल, मैंने अपना CS फांडेशन डिसेंबर 2018 में क्लियर किया है मेरे को CS फांडेशन में 252 मार्क मिले और सच बात बोलू का तो ना मुझे ना मेरी फैमिली को एक ओन्फिडेंस था कि मैं CS फांडेशन क्लियर कर पाऊंगा बस एक इंसान जिसने मुझे कॉन्फिडेंस दिलाया कि तु ये कर सकता है तेरे में कैलिबर है वो है मेरे टीचर मिस्टर रामेश्वरतामले सर हमेशा मुझे बोलते रहते थे कि दिनेश तु ये कर तेरे में कैलिबर है तो CS फांडेशन आसानी से पास कर सकता है और उसी वज़े से मुझे लगा कि सर अपने पर ट्रस डाल रहे है तो आप उनको भी ऐसा करके दिखाना है कि सर का सर के विश्वास को ठेज न पोचे इसलिए मैंने भी थोड़े लास्ट लास्ट में एफर्ट्स लिए और सर की टेस्स सीरीज ने भी मुझे आप यह सीएस फांडेशन क्रेक करने में बहुत बड़ी मदद की सर जब सिखा थे तो वह एक एक पर्टिकुलर टॉपिक सिखा रहे तो उस टॉपिक की एक सेंट्रल थिम बना कर सामने रख देते और उस सेंट्रल थिम में से ही 70% क्लियर हो जाता है कि इस टॉपिंग में क्या होगा और बाद में वह वही निकलता है जैसा स्टूडेंट्स ने आजूम किया था फिर हमको फाउंडेशन में बिजनेस लॉज सर पड़ाते थे लॉज मतलब सर का एकदम हैंड है लॉज मेरा इत्ता परफेक्ट हो गया था कि मैं आसानी से उसके अंसर मेरेको क्लिक हो जाते थे दिमाख में और बोलू तो एकोनोमिक्स मेरेको साक्षी मैंने पड़ाया वो भी बहुत एकोनोमिक्स अच्छा पड़ाती है मेरा सब माइक्रो एकोनोमिक्स वगेरा एकदम परफेक्ट हो गया था उनकी वज़े से फिर मैनेजमेंट और आकाउंट्स हमको सरी पड़ाते थे थे वो मतलब अल्रॉंडर टीचर है उनके बारे में मतलब इसा काम नहीं है जो नहीं कर सकते आज मैं आख़ा हूँ तो सिर जो, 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 बारे माइक्रो एक काम नहीं है, खिर माइक्रो एक काम नहीं हो यो सिर दू है एक बारे में आख़ा है जो, जो.